आज हम बनाने जा रहे हैं अद्रक का अचार खाने में बहुत ही स्वादिश्ट है साथ में अद्रक को आयुर्वेद में खास महत्तव दिया गया है अद्रक हमारे पाचन किर्या को भी ठीक रखता है साथ में इसमें आयरन, कैल्शियम, पोटाशियम और कई तरह के विटामिन्स मोजूद होते हैं जो हमारे श्रीर के लिए बहुत जरूरी है अद्रक को हम सूखा वे ताजा दोनों तरह से प्रयोग कर सकते हैं और अगर हमें अचार डालना है तो उसके लिए हमें ताजा अद्रक की जरूरत होती है तो आएए देखिए अद्रक का अचार बनाने के लिए हमें क्या समान चालिए 200 ग्राम हमने अद्रक लिया है जिसको हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है 240 ग्राम ही हमने निबू लिये हैं जितनी अद्रक है उतना ही हमें निबू लेना है एक चुटकी हमने हींग लिया है आदा चमच हमने काला नमक लिया है एक चुथाई चमच काली मिर्च और आदा चमच हमने नमक का लिया है अद्रक को हमने पहले से ही थोकर साफ कर लिया था अब हम अद्रक को छील देंगे चाकू की सायता इसे इसको हम हलका हलका छील देंगे और इसका पतला पतला छील का असानी से उतर जाता है अद्रक को हमने चील लिया है और अब हम इसके एक मीडियम अकार के छोटे-छोटे टुकडे कर लेंगे इस तरीके से हम इसके छोटे-छोटे टुकडे करते जाएंगे मीडियम साइज के हम इसके टुकडे कर लेंगे इकना बड़ा टुकडा हो कि एक बार हम बाइट में खाएं तो खाने में अच्छा लगते इस तरीके से हम इस सारे अद्रक को छोटे-छोटे टुकडों में काट लिया है अद्रक का अचार बनाने के लिए सबसे पहले हम निपू का रस निकाल लेते हैं निपू काट लेंगे और रस निकाल लेंगे इस तरीके से हम सारे निपू का रस निकाल लेंगे निपू का रस हमने निकाल लिया दो निपू के रस को और मसालों को अब हम अधरक में अच्छे से मिक्स कर देते हैं तो सबसे पहले हम मसाले मिला देते हैं नमक को मिला देगे हींक को मिला देगे काली विर्च पाउडर मिला देंगे और काला नमक मिला देंगे और इसके साथ ही हम निपु के रस को मिला कर इसको खुब अच्छे से मिक्स कर देंगे चमच से हम इसको खुब अच्छे से मिला देंगे अद्रक को मसालों को और निपू के रस को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम अद्रक के अचार को एक कंटेनर में डालकर रख लेते हैं स्वादिश्ट अद्रक का अचार हमारा बनकर त्यार हो गया है अद्रक का अचार बहुत दिन तक चलता है लेकिन इसके लिए हमें थोड़ी सी साथानी रखने की जरूरत है जब भी अचार को कंटेनर में भरें वो सूखा और साफ हो और जब भी अचार को खाने के लिए निकालें जिस चमच से निकालें वो भी सूखा और साफ हो और इसको सूखे और साफ हातों से निकालें तो अचार बहुत दिन तक चलते हैं अचार को सूखे और साफ कंटेनर में भर कर रखें ये अचार करीब दो महिने तक खराब नहीं होते अद्रक के स्वादिश्ट अचार को बनाईए, खाईए और अपने अनुभाव हमारे साथ शेर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ